Hello everyone, welcome back to my channel तो guys, आज है हमारी Class 34 और आज की Class में हम लोग सीखेंगे बच्चो के नाप जो है हम किस तरह से निकालते हैं यानि के Baby Measurement जो है हम किस तरह से निकालते हैं जब भी मैं किसी भी चीज़ की वीडियो डालती हूं स्म ć talent कंदे से कमर या आने की में स्ट निक कर कार निक्कर की लंबाई और छिकंक की लंबाई हैं ने मों पजाम होती है या फैंट और भी अ चला बहुत है है उसकी बतांगी कभी भी दिक्कत नहीं होगी बच्चों के साइध में ठीक है जी तो चलिए फिर हम लोग जो है वो शुरू करते हैं तो जी सबसे पहले जो है हम एक साल के बच्चे से स्टार्ट करेंगे तो गाइस मैं यहाँ पर आप लोग को एंच और सेंटीमीटर दोनों में ही बताऊंगे क्योंकि बच्चों के जाए इन्च, किपड़े 4-5 cm बनते हैं तो इसलिए जो है मैं अप लोग को इंच और सेंटीमीटर दोनों बताऊंगे तो आप लोगों को जादा असानी होगी तो सबसे पहले जो हम एक साल की बच्चे का देख लेते हैं तो गाइस एक साल की बच्चे की जो हमारी चेस्ट होती है उसे हम लेते हैं 18 इंच यानि की सेंटीमीटर करेंगे तो आएगा हमारा 46 सेंटीमीटर इंच का निशान ये वाल 46 cm ठीक है जी और जो हमारी हिप होती है वो भे जो है हम 18 इंच ही लेते हैं यानि कि अगेन जो है 46 cm क्योंकि देखिए जो एक साल का बच्चा होता है उसकी चेस्ट वेस्ट और जो हिप लाइन होती है वो लगबग एक जैसी ही होती है तो इसलिए जो हम तीनों चीज़े जो है वो एक जैसी ही लेते हैं अब बारियाती है हमारी 13 यानि कि एक्रोस बैक तो वो रखते हैं हम यहाँ पर 8 इंच यानि कि 20 cm ठीक है जी अब बारियाती है कि हमारा जो गला होता है हम गला कितना रखते हैं तो जो हमारा गला होता है वो रखते हैं हम 9 इंच का यानि कि 23 cm ठीक 10 inch यानि कि 25 cm ठीके जी अब कंडे से जो कमर है हमारी वो रखते हैं हम 7 inch पर यानि कि 18 cm निकर की जो हमारी लंबाई होती है वो रखते हैं हम 9 inch यानि कि 23 cm जो हमारी फ्रॉक की लंबाई होती है उसको रखते हैं वह 15 inch से लेकर 16 तक ठीके जी यानि कि 38-41 cm पर भाड़ी आती है हमारे लंबाई तो जो हमारे स्लेक्स की लंबाई होती है उसको रखते हैं 16 inch टू 18 3-inch ठीक है जी यानि कि 41 से लेकर 46 cm तक तो जी ये तो हो गए हमारे एक साल के बच्चे के सारे साइज अब मैं यहाँ पर जो है आप लोगों को बताओं कि एक से लेकर 2 साल के बच्चों को आप उसको पहना सकते हैं यहाँ पर 3 से लेकर 4, 5 से 6, 7 से 8, 9 से 10 ठीक है जी तो जी जो हमारा एक से दो साल का बच्चा होता है उसकी जो हमारी चाती यानि कि चेस्ट होती है उसको रखते हैं हम 20 cm यानि कि 20 इंच यानि कि 51 cm और जो हमारी हिप होती है वो भी हम रखते हैं 20 इंच यानि कि 51 cm और जो हमारी हिप होती है वो भी हम रखते हैं 20 इंच यानि कि 51 cm औ 51 cm आप लोग छोटे बच्चों को देखिएगा छोटे बच्चे की हिप, चैस्ट और वेस्ट वो बिल्कुल एक जैसी ही होती है उन लोग का कोई शेप नहीं होता तो इसलिए जो है हम ये तीनों चीज़े बच्चों की बराबर ही रखते हैं जाद अधर ठीके जी, अब जो हम एक से लेकर दो साल के बच्चे का जो हमारा तीरा होता है वो रखते हैं साड़े आठ इंच यानि की 8.5 इंच अगर हम उसे सैंटीमीटर में करेंगे तो आएगा हमारा 22 सैंटीमीटर ठीके जी हाँ जी, तो एक से दो साल के बच्चे का जो हमारा दला होता है वो रखते हैं हम साड़े 9 इंच यानि की 9.5 इंच अगर हम उसका सैंटीमीटर करेंगे तो आएगा हमारा 25 सैंटीमीटर ठीके जी, अब जो हमारी बाजू होती है बच्चे की वो लेते हैं हम 11 इंच 11 इंच अब इसको हम सैंटीमीटर करेंगे तो आएगा हमारा 28 सैंटीमीटर ठीके जी, अब बारे आती है हमारी कंदे से कमर की लंबाई की तो वो रखते हैं हम साड़े 7 इंच यानि की 7.5 इंच अगर उसका सैंटीमीटर हम करेंगे तो आएगा हमारा 19 cm ठीक है जी? अब बारी आती है हमारे निककर की लंबाई की तो जो हमारे निककर की लंबाई होती है एक से दो साल के बच्चे की वो रखते हैं हम 10 इंच ठीक है जी? तो यानि कि सेंटीमेटर करेंगे तो आएगा हमारा 25 cm आप बाते है हम की Xianfra ukा किं सैंठी मीटर हुज हमारी डिम्च इंच से लेकर फ्रॉक के बंद 6 से7 जया है ॥ो suffrage यहां को सुने यारी कि सैंठी मियों के दंबाई सावा एक भी हो रखता ओ घो लेकर से रखेज यानि कि से शंटिमीटर आएगा हमारा 46 त सकते हैं, डापने हैं अच्छी 5 के संटिमेटर ही 25 संटिमेटर यानि की, sorry, 22 inch यानि की 56 cm, 56 cm, अब जो हमारे 3 से लेकर 4 साल के बच्चों की कमर होती है, वो रखते हैं हम 22 inch यानि की 56 cm, अब आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारे ये chest, waist और hip है, वो लगबल हमारी जो है बच्चों की same ही आती है, आप लोग बेख सकते हैं यापर, तो जो हमारी hip होगी वो भी हमने 22 inch रखनी है, यानि की 56 cm, अब जो हमारा 3 से लेकर 4 साल के बच्चे का, वो हमारा जो हाफ हाफ इंच जो है बढ़ता जा रहा है, तो 3 से लेकर 4 साल के बच्चे का जो हमारा 3 होगा, यानि की across back, यानि की जिसे हम shoulder भी गहते हैं, तो वो आएग अब जो हमारा गला है, नेक वो भी हमारा जो है, यहाँ पर हाफ इंच एड हो गया है उसमें, तो उसे रखेंगे हम 10 inch, यानि की cm पे हमारा आएगा 25 inch लगभग साड़े नाओ और 10 का जो cm होता है, वो लगभग हमारा 25 cm ली आता है, ठीक है जी, अब जो हमारी बाजू है, यानि की स्लीव से लेकर 4 साल के बच्चे का, तो वो रखते हैं हम 12 inch, 12 inch, यानि की इसको हम cm करेंगे, तो आएगा हमारा 31 cm, ठीक है जी, अब बारी आती है, हमारे कंदे से लेकर कमर तरकी, तो जो हमारा कंदे से लेकर कमर होता है, उसको हम रखते हैं 8 cm, यानि की 21 cm, बार बार जो है, मैं उसको cm भोल दे रही हूँ, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, लिखावट पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है जी, अब बारी आती है, हमा हमारा 28 cm, यानि की 28 cm, ठीक है जी, अब बारी आती है, हमारे फ्रॉग की लंबाई की, तो जो हमारे फ्रॉग की लंबाई होती है, उसको रखते हैं, हम 20 इंच से लेकर 22 इंच तक, ठीक है जी, यानि की इसको अगर हम सेंटी मीटर में कनवर्ट करेंगे, तो आएगा हमारा 51 से लेकर 56 cm, तक 51 to 56 cm, ठीक है जी, अब बारी आती है, हमारे पजामे की लेंथ की, तो जो हमारे तीन साल का विबी होता है, उसकी हम रखते हैं 20 से 22, जो हमारे पजामे की लेंथ होती है, उसको भी हम 20 से 22 इंच रखते हैं, लगभग 51 से 56 cm, ठीक है जी, अब बारी आती है, ह एक हमारी साल से लेकर छे साल तर के बच्चे होते हैं उनकी जो चैस्ट होती है वो रखते है हम 24 एंच अगर इसको सेंटिमेंटर में कनवर्ट करेंगे तो आएगा हमारा61 सेंटिमेटर ठीक है अब जो हमारी कमर होती है यानि कि selfie वो रखते हैं हम 22 एंच यानि कि 56 सेंटीमीटर अब जो हमारी हिप होती है उसको रखते हैं 24 एंच यानि कि 61 सेंटीमीटर ठीक है जी अब जो हमारा तीरा होता है उसको रखते हैं हम 10 सेंटीमीटर जो हमारा तीरा है उसको रखते हैं हम 10 एंच तो यानि कि 25 सेंटीमीटर अब जो हमारा गला होता है तो गला हम रखते हैं यहां पर 11 inch 11 inch को गर हम cm में कर एट करेंगे तो आएगा हमारा 28 cm ठीक हे जी अब बारी आती है हमारी बाजू यानी की Zionik dv तो जो हमारी sleeves होती है उनको रखते हैं 14 cm 14 inch जलयानी की 36 cm ठीक है जी अब वो कंधे से जो कमर हमारा होता है यानि कि shoulder to waist वो रखते हैं हम 9 inch यानि कि 23 cm ठीके जी अब बारी आती है हमारे निककर की लंबाई की यानि कि short जो हमारे होता है baby का उसकी length जो है हम वो रखते है 12 inch 12 inch यानि कि 31 cm ठीके जी अब आती है हमारी की frog की लंबाई कितनी रखते हैं तो जो हमारे frog की लंबाई होती है baby की 5 से लेकर 6 साल तक की तो वो रखते हैं 24 cm sorry 24 inch यानि की 60 cm और जो हमारी pajami की length होती है pajami slacks जो भी आप लोग कहते हैं वो होती है हमारी 22 से लेकर 24 22 inch से लेकर 24 inch तक यानि की अगर हम उसको cm में convert करेंगे तो यानि की 56 to 61 cm ठीक है जी अब बारी आती है हमारी 7 से लेकर 8 साथ से लेकर 8 साल के बच्चे का तो जो हमारी 7 से 8 साल का बच्चा होता है उसकी चेस्ट जो है वो हम रखते हैं 26 inch यानि की 66 cm ठीक है जी अब जो हमारी कमर होती है वो रखते हैं हम 23 inch 23 inch यानि की 58 cm ठीक है जी अब जो हमारी हिप होती है वो रखते हैं हम 28 एंज यानि की 71 cm और एक बात मैं आप लोग को बताना चाहूंगी यहां पर अगर आप लोग जो है बच्चों के कपड़े कट कर रहे हैं तो उसे cm में कट किया किजिए तो ना आप लोग को और भी ज्यादा असानी ह होगी और और भी ज्यादा जो है आप लोग का परफेक्ट बैठेगा अगर आप लोग सेंटीमीटर से कट करेंगे तो फिक है अब हमारा साथ से लेकर आठ साल के बच्चे का जो हमारा एक्रोस बैक है यानि की 13 वो हम लेते हैं 11 इंच यानि की 28 cm यह 11 इंच को अप लोग ध यह आनि की 29 cm ए 10 इंच यानि की 29 cm अब बारी आती है हमारी गंदे से कमर तो फिक है तो इस जो पारDOंब से 10 एंच तो उसकी जो लंबाई है वो रखते हैं हम 13 एंज यानि की 33 सेंटीमीटर, 33 सेंटीमीटर, अब बारी आती है फ्रॉक की लंबाई की, तो देखिए जो हमारी फ्रॉक की लंबाई होती है वो लग बग रखते हैं हम 26 एंज यानि की 66 सेंटीमीटर, अब स्लेक्स की जो लंबाई है वो रखते हैं हम 26 to 28 26 से लेकर हम 28 जो है रख सकते हैं और जो cm होगा इसका वो होगा 66 to 71 cm ठीक है जी अब जो है हमारा लास्ट रह गया है 9 से लेकर 10 साल के बच्चे का तो जो हमारे 9 से लेकर 10 साल के बच्चे हैं उनकी जो चेस्ट होती है वो होती है हमारी 28 cm यानि की 28 inch यानि की 71 cm आप लोग धिहान देना बार बार जो है मैं इसको इंच को cm बोल दे रही हूं मैं बहुत ट्राइ करते हूं लेकिन मेरे से निकल जा रहा है तो मैं आप लोग को बार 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 बता दे हूं कि आप लोग लिखे वे प ठीक है अब बार आती है हमारे हिट की तो जो हमारी हिट है वो है 30 inch यानि की 79 cm ठीक है जी अब बार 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 आती है हमारी 13 यानि की हमारा शोल्डर या फिर हम इसे across back भी कहते हैं वो लेंगे हम 12 inch यानि की 32 cm ठीक है जी अब बारी आती है हमारी गले की नेक जो है हम कितना रखते हैं तो जो हमारा नेक है वो रखते हैं हम 12.5 यानि की साड़े 12 इंच का तो अगर हम इसे सेंटीमेटर में कनवर्ट करेंगे तो आएगा लगबक हमारा जो है 32 cm 12 का जो है 31 cm होगा ठीक है जी अब बारी आती है हमारी बाजू की तो हम बाजू जो हमारी sleeves है वो रखते हैं हम 19 inch की यानि की अगर हम इसको convert करेंगे cm में तो आएगा हमारा 48 cm ठीक है जी अब shoulder to waist यानि की कंदे से लेकर जो हमारा कमर होता है 11.5 inch पर यानि की 29 cm ठीक है जी अब बारी आती है हमारी निकर की लंबाई की तो जो हमारी निकर की लंबाई होती है नौ से लेकर 10 साल के बच्चे की वो रखते हैं हम 14.5 inch यानि की 37 cm फ्रॉक की लंबाई जो है वो रखते हैं हम 28 cm 28 sorry inch यानि की 71 cm ठीक है जी अब जो लास है हमारा यानि की हमारी पजामे की लंबाई पैंट पजामा स्लैक्स जो भी आप लोग की आते हैं वो रखते हैं हम 28 inch to 30 inch ठीक है जी यानि की 71 to 76 cm तो गाईस मैंने आप लोग को जो है आज एक से लेकर 10 साल तक के बच्चे के measurement बताए हैं और अभी एक चीज़ और बताती हो मैं आप लोग को देखें ये होता है हमारा inchy tape तो आप लोगों ने कई लोगों को शायद ना पता हो वैसे तो almost सभी लोगों को पता ही होगा तो ये वाला जो side होता है ये होता है हमारा inch वाला side जो हमारा side होता है ये इसको हम inch बोलते हैं और इसके पीछे ही हमारा ये centimeter वाला होता है तो मैंने जो है आप लोगों को inch और centimeter दोनों ही बता दिया है जैसे कि एक साल के बच्चे की जो हमारी पीछे से देखेंगे तो देखे हमारा आ रहा है लगबग 46 cm तो देखे हमने हाँ पर 46 cm लिखा है तो इसी तरह से जो है मैंने आप लोग को एंच और सेंटीमीटर दोनों में बताया है क्योंकि बच्चों के कपड़े बहुत छोटे होते हैं अगर आप लोग सेंटीमीटर वाली साइट से बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा ठीक है जी तो गाइस यही था मेरा आज का वीडियो उम्मीद करती हूं कि आप लोग को कुछ भी जो है मेर से वहाँ पर पूछ सकते हैं मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है नेहाफैशन्हॉलिक.09 अगर पसंद आईए हो वीडियो और हैलफुल हो तो चैनल को सब्सक्राइब जो करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज